नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप दुबे। आज हम बात करने वाले हैं BharatPe पोस्टपेड के क्रेडिट कार्ड के बारे में। दोस्तों ये जो कार्ड है काफ़ी लोग तो बनवा लिए हैं, काफ़ी लोग यूज कर रहे हैं। साइड में देख सकते हो इन्होंने पूरी लिमिट को ही खर्च कर डाला है। आप लोग देख लो, स्क्रीनशॉट के माध्यम से मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करूंगा कितना यूज करना चाहिए, सिविल कैसे काम करे, कैसे इंक्रीज होगा, कैसे रिपोर्टिंग होगा, पूरा डिटेल्स हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो मेरी आपसे विनती है कि आप इस वीडियो को स्किप ना करके शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना और मुझे लाइक के सपोर्ट करना। चलिए बात करते हैं टॉपिक के ऊपर। दोस्तों हमारे ए भाई हैं, हमको मेल किए थे कि आप इस पर वीडियो बनाइए और मुझे कैसे बिल पेमेंट करना है, कहाँ कहाँ यूज कर सकता हूँ, क्या इसके बेनिफिट हैं, तो इसके बारे में काफ़ी वीडियो बन चुके हैं। बट इस वीडियो में मैं आपको ओनली इतना आपको बताऊंगा कि इस कार्ड को कितना परसेंट यूज करना चाहिए और जो बिल पेमेंट का जो सिस्टम है कैसे काम करता है, सिविल कैसे अपडेट होता है। पहले आप जान लो कि हमें कितना परसेंट खर्च करना चाहिए। देखिए, चाहे आपके पास पे लेटर हो, चाहे आपके पास क्रेडिट कार्ड हो, चाहे आपके पास पोस्ट पेड क्रेडिट कार्ड हो, तो एक प्रकार से ये आपका पोस्ट पेड क्रेडिट कार्ड है। और ये जो ये आपका जैसे कि जो क्रेडिट कार्ड होता है बैंकों का, वो वैसा तो पूरा पूरा नहीं है, बट 80% आपका है। अब यहाँ पे सवाल आ चुका है कितना परसेंट हम खर्च करेंगे। आप सिविल के ऑफिशियल साइट पे चेक कर सकते, साफ साफ मेंशन किया गया है, अगर आप अपने लिमिट को कम से ना कम 30% तक खर्च करते हैं तो आपकी जो सिविल है वो पूरी तरीके से अपडेट होगी और पूरा रिकॉर्ड आपका वहाँ पे दिखेगा, प्लस आपका जो लिमिट है वो भी इंक्रीज होने का चांस रहेगा। अब यहाँ पे सवाल आ चुका है तो ये तो क्रेडिट कार्ड के बारे में बात किया गया है, इसके बारे में तो कोई चर्चा ही नहीं है, तो क्या हम करें। देखिए, ये भी आपका एक क्रेडिट कार्ड है और क्रेडिट कार्ड से मैं इसको थोड़ा से आगे मानता हूं। कारण यह है, क्रेडिट कार्ड लेने के लिए आपके पास सारे इनकम प्रूफ, सैलरी स्लिप होना चाहिए। ये आपको विदाउट किसी income proof only CIBIL base पे मिल रहा है, वो भी लिमिट आपको 4 लाख, 5 लाख, 6 लाख, 7 7 लाख आपको लिमिट मिल रहा है। अब यहाँ पे सवाल आ चुका है कि सिविल कैसे काम करेगा। अगर इस कार्ड को आप जो है यूज करते हैं, मान लो आपको 1 लाख रुपीस की लिमिट मिली है तो आप 30% के समथिंग यूज करो। अगर आप 30% यूज करेंगे तो इस कार्ड का जो मजा है आप अच्छे से ले पाएंगे और सिविल को इंक्रीज करवा पाएंगे। आपका जो लिमिट है कार्ड का वो भी आपका इंक्रीज होने का चांस रहेगा। बैंक कंपनी कभी भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अपने कस्टमर को नहीं बताती है। अगर आपको सब कुछ बता ही देंगी तो कैसे आपसे चार्ज लगा के वसूल करेंगी, कैसे आपको अपने अंदर उलझाए रखेंगी। तो कुछ चीज़ें नहीं पता होती है जो कुछ लोग रिसर्च करके आप लोग को बताते हैं। तो मैंने इसके लिए रिसर्च किया, चेक किया और मैं आपको शेयर कर रहा हूं कि अगर आपके पास ये कार्ड है तो आप इस कार्ड से ओनली 30% खर्च करें, इससे आपकी सिविल पूरी तरीके से अपडेट होगी और आपका सिविल में कोई इफेक्ट नहीं आएगा।
अब यहाँ पे सवाल आ गया, क्या हम इमरजेंसी नीड में हम क्या इस कार्ड को पूरा यूज कर सकते हैं? देखिए इमरजेंसी प्रॉब्लम है तो आप आ, साल में एक दो महीने आप कभी-कभी पूरा लिमिट यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट आप अगर हर मंथ कार्ड यूज करते हो तो आप 30% खर्च करो, आपके सिविल में कोई इफेक्ट आने वाला नहीं है, आपकी सिविल 100% इंक्रीज होगी और आपका रिकॉर्ड एक अच्छा गुड कैटेगरी में आएगा। अगर आपकी प्रोफाइल हिस्ट्री अगर स्टैंडर्ड कैटेगरी में आ जाते हैं तो आप एक हाई लेवल के प्रोफाइल कस्टमर हो गए। इसका मतलब ये हो गया भविष्य में कभी आप लोन या एजुकेशन लोन पढ़ाई के लिए अपने बच्चों के लिए कोई लोन अगर अप्लाई करते हैं तो बैंक आपको मना नहीं करेगा, स्टैंडर्ड कैटेगरी वालों को आपको आसानी से मिल जाएगा। तो इस कार्ड का यही बेनिफिट है। बिल पेमेंट करने का जो सिस्टम है, आपने स्क्रीनशॉट में देखा, वहां पे आपको पेमेंट करने का ऑप्शन आता है। आपका बिल बनने के बाद आपको एक टाइमिंग दी जाती है, जैसे क्रेडिट कार्ड में होता है वैसे सिस्टम इसमें भी है। आप ऐप के अंदर से क्लिक करके UPI, debit card, net banking तो पेमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट याद रखना, इस कार्ड को यूज करने का तरीका आपको यही है कि आप 30% खर्च करो। क्या हम इसे अमेज़न, फ्लिपकार्ट पे सामान ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, कोई लॉस कोई दिक्कत नहीं है। बट वहाँ से आप एमआई में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आप ट्रांजेक्शन करके ऐप के अंदर से आप एमआई कन्वर्ट कर सकते हैं, आपको कुछ चार्ज देना पड़ेगा और आपका एमआई में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आप इस कार्ड को एक क्रेडिट कार्ड की तरह यूज कर सकते हैं, बट एक सीमित तक ही रहें, आप अपने ब्यौरा से ऊपर ना जाएं, जो आपका इनकम है उसी के बिहाफ पे आप काम करें, आपके लिए फायदा होगा। शायद मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ बता पाया हूँ, समझा पाया हूँ। अगर बता पाया हूँ तो मुझे लाइक के सपोर्ट करें, दोस्तों में शेयर करें, मन में कोई भी सवाल तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।